बिसमिल्लारहमारुराहिम ये स्टुडेंट्स हमने पढ़ने हैं आज इंपोर्टेंट पिरियर्ट इन दा हिस्ट्री आफ अर्थ अच्छा देखें इसमें जो फर्स्ट वान है वह कार्बोनी फेरेस पिरिएट इट इस लास्ट इट इसका डुरेशन कितना था 300 येहज्विया थो 360 मिलियन इयर्स ठीक है इट इस एन इंपोर्टं पिरियड आफ पहली होगे न लुट इट इस पिरियर्स के के ढूरिंग इस पिरियर्स पिरियर्ट विब्टाइल्स एंड प्टेरिड़ आपाइड जो इस तो इस प्लांट्स होते हैं कि जिन पर सीड़ और फ्लार्ज नहीं होते ठीक है यह स्पॉम्स की फार्मेशन होती है इनमें फिर वह आगे डिस्पर्स होके इनके आफ स्प्रिंग्स जो है वो पर्ड्यूस करवा रहे होते हैं इसके लावा जितनी डेट बॉड़ी सी वो ड्यूरिंग इस पिरिएड वो बरीड हुई जिससे को पिरियड है यह जो पिरियड है इसके दुरान हमारी अर्थ पे बहुँ ज़्यदा एक्सिंशन होई मतलब ओशन लाइफ में 90 परसेंट और लैंड लाइफ पे 78 परसेंट और इसकी साइंटिस जो वज़ा बता रहे हैंगे वो क्लाइमिट चेंज हुआ होगा यहां फिर वो और मैमल्स वर फार्मड ठीक है और सेकल ले क्या हुआ था कि जो जमनोस पांसे वर डॉमिनेट ओन ऑन दी अर्थ जमनोस पांस ऐसे प्लांट्स होते हैं को जो सीड परड्यूसिंग है ठीक है उसके बाद जो डाइनोसौर्स हैं वो रीच्ट एर देर पीक इन दिस ठीक है इसके जो इराज हैं इसके जो इवंट्स हैं क्या हुआ कि जितने भी डाइनोसौर्स एंड हाफ अदर और अर्गनिजम्स प्लांट्स एनिमल्स ठीक है वो एक्स्टिंट होगे थे डूरिंग इस पिरिड उसकी वज़ा यह थी जो साइंटिस बताते हैं कि जो लास्ट एक वाड़नरी पिरियट ठीक है विच हैं लास्टिंग फार्म फाइफ मिलियन इस टू प्रेजन डेस और इस केमर्स में क्या हुआ था कि जो ही हुमन है वह सर्थ पे वाब लूए थे